हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे class 3 Hindi Rimjhim के अंतर्गत चैप्टर नंबर 6, जो कि एक कविता है। और कविता का नाम क्या है? हमसे सब कहते। तो बच्चों, आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें। सबसे पहले आइए पढ़ लेते हैं कविता, इसके बाद हम आपको बताएंगे कविता के प्रश्नों के उत्तर भी। तो बच्चों, आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये है आपकी कविता हमसे सब कहते। तो आइए आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें। नहीं सूर्य से कहता कोई, धूप यहाँ पर मत फैलाओ। कोई नहीं चांद से कहता, उठा चांदनी को ले जाओ। कोई नहीं हवा से कहता, खबरदार जो अंदर आई। बादल से कहता कब कोई, क्यों जलधार यहाँ बरसाई। और देख रहे हैं ना बच्चों आप यहाँ पर, ये हैं छोटे छोटे बच्चे जो कि इस प्रकार से कह रहे हैं कि अन्य चीज़ों को कोई कुछ नहीं कहता, सबके सब हमें ही क्यों रोकते हैं, क्यों टोका टाकी करते हैं। आगे आइए पढ़ लेते हैं। फिर क्यों हमसे भैया कहते, यहाँ न आओ भागो जाओ। अम्मा कहती हैं घर भर में खेल खिलौने मत फैलाओ। पापा कहते बाहर खेलो, खबरदार जो अंदर आए। हम पर ही सबका बस चलता, जो चाहे वह डांट बताए। और आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, इस कविता के कवि कौन हैं, यानी लेखक कौन है इस कविता को लिखने वाले? निरंकार देव सेवक। तो बच्चों, उम्मीद है कि आपने भी साथ साथ कविता पढ़ी होगी और आपको कविता पढ़ के बड़ा आनंद आया होगा। तो चलिए अब जान लेते हैं कविता से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो बच्चों, ये हैं आपकी कविता के प्रश्नों के उत्तर। और आप ध्यान दें, इन्हें चाहे तो आप अपनी नोटबुक में लिख भी सकते हैं ताकि आपको इनके उत्तर अच्छे से समझ भी आ जाएं। तो सबसे पहले यहाँ पर नया शीर्षक और इसके अंदर आपके लिए प्रश्न है। तो बच्चों, पहला प्रश्न आपके लिए, अगर तुम्हें इस कविता का नाम बदलने को कहें तो तुम इसे क्या नाम दोगे? तो आप उत्तर क्या लिखेंगे? आप लिखेंगे, अगर हमें इस कविता का नाम बदलने को कहा जाए तो हम इसे भेदभाव या टोका टाकी नाम देंगे। तो इस प्रकार से आप पहले प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद दूसरा प्रश्न है यहाँ पर आपके लिए, पाठशाला में और घर में तुम्हें क्या-क्या करने के लिए कहा जाता है और क्या-क्या करने के लिए मना किया जाता है, नीचे वाली तालिका में लिखो। तो आप उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे। जो जो चीज़ें आपके लिए करने को कही जाती हैं आप उन्हें एक तरफ लिखेंगे और जो जो ना करने के लिए कही जाती हैं उन्हें दूसरी तरफ। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख रहे हैं, यहाँ पर करो और यहाँ पर मत करो, इस प्रकार से आप लिखेंगे। और करने के लिए आपको क्या-क्या कहा जाता है, साफ सुथरा रखो, मैदान या पार्क में खेलो, फूल मत तोड़ो। और यहाँ पर मत करो में क्या होता है, कागज़ या फलों के छिलके इधर उधर मत डालो। आप ध्यान दें, यहाँ पर ये गलत छपा हुआ है, आप लिखेंगे इधर और उधर मत डालो, दीवारों पर ना लिखो, नियमों का पालन करो। यही तो सब आपके लिए कहा जाता है ना। तो आप क्या करेंगे, इसमें से जो है करो और मत करो जो है अलग-अलग आप करके लिखेंगे। तो इस प्रकार से आपका उत्तर यहाँ से आप कर सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पर जरा सोचो, इसके अंतर्गत आपके लिए जो प्रश्न है आइए देख लेते हैं। प्रश्न है पहला, सूरज चांद की रोशनी को भगा देता है, बादल सूरज की रोशनी को भगा देता है, हवा बादल को भगा देती है, बताओ कौन किससे ज़्यादा ताकतवर है। तो आप क्या उत्तर लिखेंगे, सभी में सूरज सबसे ताकतवर है, क्योंकि चांद तो सूर्य के प्रकाश में चमकता है। यदि वह चांद के प्रकाश को भगा देता तो सूरज ही सदा निकला रहता। बादल सूर्य को थोड़े समय के लिए ही ढकता है, क्योंकि हवा उसे उड़ाकर ले जाती है। सूर्य की रोशनी फिर आ जाती है, हवा का सूर्य पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इस प्रकार से आप उत्तर लिख सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखें आप, इस प्रश्न में पहले वाले प्रश्न में जहाँ पर है, यहाँ पर करो और मत करो, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, जो मत करो वाले में क्या क्या लिखेंगे आप, फूल मत तोड़ो, कागज़ के छिलके इधर उधर मत डालो, इस प्रकार से आप मत करो में लिखेंगे। और साफ सुथरा रखो, मैदान या पार्क में खेलो, इस प्रकार से करो वाले में, और नियमों का पालन करो, ये तीन तो आप करो वाले में लिखेंगे। और एक, दो और तीन आप जो है मत करो में लिखेंगे। आपके समझ में आया बच्चों? आप जो है करो वाले में आप लिखेंगे ये दो तो आप करो वाले में लिखेंगे, साफ सुथरा रखो, मैदान या पार्क में खेलो। एक तो ये लिखेंगे आप करो वाले में और एक आप ये लिखेंगे नियमों का पालन करो। ये आप तीन चीज़ें यहाँ पर दो हैं आपके लिए, यहाँ पर एक है, तो इन तीनों को आप एक तरफ लिखेंगे करो वाले में। और उसके बाद मत करो वाले में क्या लिखेंगे आप, मत करो वाले में तीन आप अलग से लिखेंगे। वो तीन कौन से, फूल मत तोड़ो, कागज़ या फलों के छिलके इधर उधर मत डालो, दीवारों पर मत लिखो। ये तीन आप लिखेंगे मत करो में। तो आइए इसके बाद जो है ये प्रश्न हमने आपको अभी बताया कि जरा सोचो के बारे में कैसे यहाँ पर आप प्रश्न का उत्तर देंगे। इसके बाद बच्चों आप ध्यान दें तुम्हारी बात में यहाँ पर जो है आपके लिए प्रश्न है, अम्मा पापा भैया दीदी सभी बड़ों का बच्चों पर बस चलता है, तुम्हारा किस पर बस चलता है? आप उत्तर लिखेंगे हमारा खिलौना आदि पर बस चलता है, उन्हें हम तोड़ फोड़ भी लेते हैं। इस प्रकार से आप उत्तर देंगे। इसके बाद आपके लिए अगला प्रश्न है, तुम्हारा घर में तुम्हें कौन-कौन टोकता रहता है? यानी कि यहाँ पर लिखेंगे आप तुम्हारे घर में, यहाँ पर तुम्हारा नहीं करेंगे, तुम्हारे घर में तुम्हें कौन-कौन टोकता रहता है। आप उत्तर लिखेंगे हमें दादा दादी, पापा मम्मी, बड़े भाई बहन सभी टोकते रहते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, किन किन बातों पर तुम्हें अक्सर टोका जाता है? तो आप उत्तर लिखेंगे दीवार पर लिखने, गंदगी फैलाने, खिलौने को तोड़ने, घर भर शोर मचाने और फूल तोड़ने आदि पर टोका जाता है। आप इस प्रकार उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद कौन सी चीज़ कहाँ, यहाँ पर आपके लिए कुछ प्रश्न हैं। आप देखें, सालू को बहुत सी चीज़ों के नाम आते हैं, उसने नामों को लिख लिख कर पट्टी भर ली, वे नाम मैंने नीचे लिख दिए हैं। तो बच्चों आप ध्यान दें, सालू को किन किन चीज़ों के नाम आते हैं वो सब के सब यहाँ पर सूची में दिए हुए हैं। शक्कर, कबड्डी, पपीता, मार कुटाई, लोमड़ी, गुलाब जामुन, शेर, ककड़ी, शतरंज, बल्ला, मगर, लड्डू, गाय, बेर, पेड़ा, बकरी, गिल्ली, कबूतर, पतंग, मसाला, लट्टू, तोता, शहतूत और चटनी। इतने सारे नाम जो है सालू को आते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न है आपके लिए, अब सालू यह सोच रही है कि किस नाम को किस खाने में लिखना है, क्या तुम उसकी मदद कर सकते हो? तो आप उत्तर क्या लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे अक्सर, यहाँ पर लिखेंगे आप अक्सर, यहाँ पर लिखेंगे जानवर या पक्षी का नाम, खाने पीने का सामान और खेलने का, खेल का नाम या सामान, जो खेल के नाम है वो भी और उनका सामान भी। तो यहाँ पर ब, मैं, क, ल, यहाँ पर आप अक्सर लिखेंगे। अब ब से आप देखेंगे बकरी, बेर और बल्ला। इसके बाद मैं से मगर, मसाला, मार कुटाई। इसी प्रकार से आप उत्तर में लिखते जाएंगे। कैसे क्या होगा, कबूतर, ककड़ी और कंकण। जितने नाम सालू को याद है ना, उन सब के बारे में आप यहाँ पर लिखेंगे और अक्षर के हिसाब से लिखेंगे। जैसे ल से लोमड़ी, लड्डू और लट्टू, प से पांडा, पपीता, पतंग, और ग से गाय, गुलाब, गिल्ली, और स से शेर और शक्कर और शतरंज। इस जामुन को आप छोड़ भी सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जामुन जो है ऊपर है। ये गुलाब जामुन जो है ना गाय वाले इस, इस वाली लाइन पे है बच्चों, ध्यान दें आप, गुलाब जामुन एक साथ है। तो इस प्रकार से आप उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर कहा गया है कि आप इसी प्रकार के खेल और भी खेल सकते हैं। प्रश्न देख रहे हैं ना आप यहाँ पर, ऐसे ही खेल तुम और अक्षरों के साथ खेल सकते हो। अलग तरह के खाने भी बना सकते हो, बना सकते हो जैसे ट से शुरू होने वाले गोल या लाल चीज़ का। तो अब आप हर एक खाने के नाम वर्णमाला के हिसाब से एक क्रम से लगाओ। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर उत्तर आप कैसे लिखेंगे। आपका उत्तर होगा जानवर या पक्षी कबूतर, गाय, तोता, बकरी, मगर, लोमड़ी, शेर। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। खाने पीने का सामान के बारे में ककड़ी, गुलाब जामुन, चटनी, पपीता, पेड़ा, बेर, मसाला, लड्डू, शक्कर, शहतूत। और खेल का नाम आप लिख सकते हैं यहाँ पर, देख रहे हैं आप, कबड्डी, गिल्ली, पतंग, बल्ला, लट्टू, शतरंज। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न आपके लिए यहाँ पर, हमसे सब कहते कविता में जिन लोगों, चीज़ों और जगहों के नाम आए हैं उन्हें नीचे दी गई तालिका में लिखो। तो आप उत्तर लिखेंगे। ये सारे चीज़ों के नाम आ रखे हैं यहाँ पर, आप ध्यान दें। आप क्या करेंगे, आप एक लिस्ट बनाएंगे और लिस्ट में ऐसे लिखेंगे आप, जैसे कि लोगों के जो नाम आ रखे हैं यहाँ पर लिखेंगे, चीज़ यहाँ पर लिखेंगे और जगह यहाँ पर लिखेंगे। जैसे यहाँ पर भैया, अम्मा, पापा, सूर्य, चांद, बादल आए थे ना ये नाम। इसी प्रकार से आप अन्य नाम लिखेंगे जैसे हवा, हम, इस प्रकार से लिख सकते हैं। इसके बाद चीज़ों के नाम में भी आप लिख सकते हैं।
जैसे धूप, आप देख रहे हैं यहाँ पर धूप, चांदनी, जलधार, खिलौने और जगह यहाँ, अंदर, घर भर और बाहर। इस तरह से आप इसे लिख सकते हैं। यहाँ पर आप एक चीज़ का ध्यान दें कि यहाँ पर जो है लोगों के अंतर्गत जो लिखा है यहाँ पर बच्चों, जैसे लोग हैं ना यहाँ पर ये लिखा हुआ, लोग में आपको पता है भैया भी लोग होते हैं, अम्मा और पापा, ये सब के सब क्या हैं, लोग हैं। और चीज़ों के अंतर्गत आप लिख सकते हैं जैसे धूप, चांदनी, जलधार, खिलौने, ये सब चीज़ें हैं ना। और जगह कौन सी है, यहाँ, अंदर, घर भर, बाहर, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न आपके लिए, हमें हमसे सब कहते कविता में जिन लोगों, चीज़ों और जगहों के नाम आए हैं उन्हें नीचे दी गई तालिका में लिखो। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमने आपको अभी अभी बताया था, ये प्रश्न का उत्तर आप यहाँ से लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है आपके लिए अगला प्रश्न है, यह कहानी तुमने कई बार सुनी होगी, सुनी है ना बच्चों? आपने देखा है कौवा लोमड़ी की कहानी। और इसी प्रकार से आप इन चित्रों के द्वारा अब एक नई कहानी बनाएंगे। यहाँ पर देख रहे हैं आप, एक कौवा बैठा है और उसके मुंह में कुछ है। तो यहाँ पर जो है इस प्रकार से आप एक नई कहानी बनाएंगे। तो आपका उत्तर इस प्रकार होगा, एक बार एक कौवे को रोटी का एक टुकड़ा मिला। आप देख रहे हैं यहाँ पर यह है कहानी, एक बार एक कौवे को रोटी का टुकड़ा मिला। कौवे की चोंच में रोटी देखकर लोमड़ी के मुंह में पानी आ गया। यहाँ पर जो है ये लोमड़ी है और कौवा जो है ऊपर बैठा हुआ है, तो इसके मुंह में पानी आ गया। ये है ना लोमड़ी यहाँ पर। इसके बाद क्या हुआ बच्चों, इस कहानी में लोमड़ी ने एक तरकीब सोची। उसने कहा, कौवा भैया तुम तो बहुत अच्छा गाते हो, मैं तुमसे एक गाना सुनना चाहती हूँ। कौवा होशियार था, वह लोमड़ी की बातों में नहीं आया। रोटी का टुकड़ा पंजों में दबाकर लोमड़ी को अपना गाना अर्थात कांव कांव सुना दिया। इसके बाद क्या हुआ, चालाक कौवे के सामने लोमड़ी की दाल नहीं गली, वह अपना समूह लेकर चली गई। कौवा आराम से रोटी का टुकड़ा खाने लगा। तो इस प्रकार से आप एक कहानी लिख सकते हैं। तो बच्चों ये थे यहाँ पर इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर जो कि हमने आपको यहाँ पर बताए। उम्मीद है कि आपको प्रश्नों के उत्तर अच्छे से समझ आए होंगे। और आज का हमारा जो पाठ था यहाँ पर वो क्या था, हमसे सब कहते, जो कि एक कविता थी। और आप इस कविता को भी याद करें, अच्छे से पढ़ें। और इसी प्रकार अन्य पाठों के प्रश्न उत्तर और उन पाठ से संबंधित अन्य जानकारियों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और लगातार इसी प्रकार देखते रहें। चैनल में लगातार आपको इस प्रकार से सभी पाठों के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। आज के लिए इतना काफ़ी है। आपका दिन शुभ हो।